संजय मिश्रा का छलकार दर्द बुले हमें एवोर्ड नहीं शारुक की तरह ओडियन्स चाहिए डोंट फ़रगेट टु क्लेक उन बेल आइकन टु केट आल लेटिस्ट अपडेट्स आखो देखी के बाबुजी हो या फिर कड़वी हवा का नेतरहिन बुढ़ा बाबा हर किर्दार को अपनी एक्टिंग से जिन्दा कर देते हैं परदे पर वह आपको जितना हसाते हैं उतना ही रुलाते भी हैं परिवार के मुखिया के नाते डाटते हैं और कभी बच्चा बनकर आपको पेट पकड़ कर हसने के लिए मजबूर कर देते हैं चरित्र कलाकार ऐसे ही होते हैं संजे मिश्रा भी बिलकुल ऐसे ही है अब शारुक खान ने उनके लिए काम्याब फिल्म बनाई है यह फिल्म बॉलिवुड में चरित्र कलाकारों के संगश की कहानी है और काफी हद तक यह कहानी संजे मिश्रा के जीवन की भी है संजे मिश्रा कहते हैं हम चरित्रक अलाकारों को एवाड मत दीचिए साहिप हमें शारुक की तरह दर्शक दे दीचिए हम खुद को सफल मान लेंगे संजे मिश्रा ने फिल्म इंडस्ट्री में कहते हैं यहां उनका बड़पन है जो उन्होंने हम जिसे चरित्रक अलाकारों पर फिल्म बनाने की सोची वरना यहां कोई सोचता कहा है फिल्में अच्छी होती है तो हमें नैशनल एवाड दे कर किनारे कर दिया जाता है अरे मैं तो कहता हूँ हमें एवर्ड नहीं चाहिए हमें दर्शक चाहिए हमारी फिल्मों को दर्शक नहीं मिलते हां सरकार चाहे और कम पैसे में प्रमोशन के साथ हमारी फिल्में दिखाई जाए तो हमारा भी भला हो सकता है आखिर हम फिल्में तो अच्छी बना रहे हैं प करनी पढ़ती है संजय मिश्रा मानते हैं कि आज का समय चरित्र कलाकारों के लिए बहतर है कहते हैं अब पंकच त्रिपाथी को देखिए आज जो भी इमांदारी से लगा हुआ था सभी आगे बढ़ रहे हैं वजह है कि अब समय बदला है अब सब्जेक्ट पहले हो गया है औ कि स्टार वेल्यू हमेशा रहेगी लेकिन चरित्र कलाकार भी अब अहमियत पाएंगे और यही हमारी जीत है ब्यूरो रिपोर्ट इंडियन फिल्म हिस्ट्री पर मौर इंट्रेस्टिंग अन अपडेटेट बॉलिवूड नीज प्लेस सब्सक्राइब इंडियन फिल्म हिस यूट्री यूट्यूब चैनल